स्वागत है मेरे चैनल में। morning का टाइम है और मैं पी रही हूँ गरम गरम पानी। अपने बेटे के लिए मैंने निप्पल बॉईल कर दिया। उसके लिए दूध गर्म करके खुद के लिए चढ़ा दिया हमने चाय। और मैं अब पिलाऊँगी उसको दूध। मैंने हॉट वाटर ले लिया। सर्दी बहुत ज़्यादा है और ठंडा पानी है ना, आजकल बिल्कुल भी पिया नहीं जाता। वैसे भी तो बोलते ठंडा पानी पीना नहीं चाहिए, गर्म पानी पीना चाहिए। बट मेरी हैबिट इतना गर्म पानी पीने की नहीं थी, बट आज की सर्दी में तो मेरी भी मजबूरी बन गई क्योंकि अब की बार सर्दी पड़ी बहुत ज़्यादा। पता नहीं है मुझे सर्दी ज़्यादा लगी इस बार या सर्दी है ही ज़्यादा है। बट बोल रहे हैं ना, जैसे 2017 में सर्दी, ऐसी वाली सर्दी पड़ी थी जो सर्दी अब 2024 में पड़ रही है। सही में गाइस बहुत ज़्यादा सर्दी, अपने आप को पूरा कवर करके रखते हैं तो भी सर्दी लगती है, बाहर निकलते हैं तो बस। तो अभी हम चाय के साथ पी रहे हैं, पंजीरी के साथ चाय पी रहे हैं। तो अभी बज गए हैं दोपहर के तीन और मैं कर रही हूँ कपड़ों का फोल्डिंग वाला काम। मौसम ऐसा हो रहा है कि धूप निकल नहीं रही है और ये फोल्डिंग वाला काम हमारा लेडीज़ का बड़ा रहता है कि किसी भी रूम में देखोगे तो आपको कपड़े ही मिलेंगे, क्योंकि आजकल कपड़े सूख ही नहीं रहे, चाहे कितना ही उनको आप फैला फैला के डाल रहे हो ना, ये वाला मौसम सबसे ज़्यादा तंग करता है। इसमें बेस्ट आइडिया यही है कि बस रात को आप कपड़ों को पंखे के नीचे डाल दो। शाम को मैंने आटा फाटा लगा दिया। अभी पापा जी बोल रहे थे शाम के पाँच बज गए तो बोल रहे थे मुझे जूस पिला दो, तो बस उनके कहने पर मैं जूस का काम कर रही हूँ। वैसे जूस वाला झंझट है ना, ये बहुत मुश्किल है। अनार वगैरह के दाने दाने निकालने मुझे मुश्किल लगते हैं, ये काम मुझे टफ लगता है और ये काम ज़्यादा मेरे हस्बैंड ही करते हैं। जूस वगैरह निकालने की ड्यूटी उनकी होती है क्योंकि मेरा बेटा छोटा है और मैं बहुत कामों के साथ बड़ी मुश्किल से पूरा पूरा मतलब उतरना पड़ता है। तो बस मैं अनार के दाने उनके लिए मैं बना रही हूँ जूस, क्योंकि उनके कहने पर वैसे तो जूस वाला काम मेरा पेंडिंग चलता रहता है, चलता रहता है, सुबह से ही पेंडिंग पड़ा रहता है। अभी सर्दी का मौसम है तो दिल ऐसा करता है कि कुछ गर्म गर्म चीज़ मिल जाए, वो पीने को मन करता है। और ये जूस वगैरह ठंडा है ना, पीने का बिल्कुल मन नहीं करता। लेकिन पापा जी के बोलने पर मैंने सोचा चलो इसका भी काम ख़त्म कर दे। वैसे भी ऑलरेडी मेरे पास ना एक्स्ट्रा जूस का सामान है ना, जो लाकर इसके पापा रखते रहते हैं, चाहे आप निकालो नहीं निकालो, वो क्या सामान के ऊपर सामान लाते रहते हैं, तो फिर ये भी ख़राब ही जाता है। तो मैं निकाल रही हूँ जूस पापा जी के लिए, कि अर्नब के लिए, और हम भी एक एक गिलास पियेंगे। वैसे तो इस मौसम में ना जूस वगैरह और विटामिन सी की चीज़ें ज़्यादा लेनी चाहिए, क्योंकि मौसम में एंटीबायोटिक चल रहा है, तो ऑरेंज वगैरह में आपको सबसे ज़्यादा विटामिन सी मिलता है। और वैसे भी जूस है ना हमारी सेहत के लिए अच्छा है। morning में हमें एक एक गिलास जूस पीना चाहिए, बट अगर हम डेली जूस पीते हैं तो उसका बेनिफिट भी बहुत ज़्यादा है। जैसे ही मेरे डार्क सर्कल थे ना आइज़ के, तो वो चले गए थे। बट वही होता है कि एक महीना आपने प्रॉपर करा और उसके बाद फिर आप बीच में कहीं चले गए हो या कोई और काम पड़ गया तो आपका वही हो जाता है कि बीच में आपकी वही जो काम कर रही है उसमें तो आप एबसेंट हो ही जाते हो ना।
ਖਾਣਾ ਖਾਣਾ ਤੁਸੀਂ ਦੋਵਾਂ ਨੇ?
मेरे साथ तो बहुत बार ऐसा हुआ क्या आप लोगों के साथ भी ऐसा होता है?
ਜਦੋਂ ਆਪਣੇ।
तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए ज़रूर। बस अभी मेरे रात के हो गए हैं, आठ बज गए हैं, पापा वगैरह जूस वगैरह पीकर सब चले गए हैं। तो आठ बजे बस मुझे भी लग रहा था बहुत ज़्यादा सर्दी है और मैं भी खाना बनाऊँ और फटाफट रूम में चली जाऊँ। पूरा काम फिनिश करने के बाद ही हम लोग आजकल अंदर जाते हैं। पता क्यों? क्योंकि ARNAV को तभी बैठेगा ARNAV जब हम लोग फ्री होकर उसके साथ बैठेंगे, तब तक नहीं बैठता वो जब तक हम लोग फ्री नहीं होते। और ये वाला मौसम ऐसा चल रहा है जहाँ पे आप बच्चों की जितनी केयर करोगे ना उतना ही अच्छा है, नहीं तो देने के लेने पड़ जाते हैं। एक बार बच्चा बीमार हो गया तो बस आपका घर का जो काम है ना, सिस्टम है ना, वो भी उथल पुथल हो जाएगा। इसलिए इस मौसम में आप बच्चे की केयर करना बहुत ज़रूरी है। और मेरा बच्चा तो है ही बहुत शरारती, वो कहना मानता ही नहीं है, बहुत ज़्यादा परेशान करता है। खाना भी खाता तो मोबाइल के साथ खाता, फिर भी वो खाना खाते खाते चलाता रहता है, चलाता रहता है। और पहले वो कार्टून देखता था, अब क्या है ना उसे होम पे जाना होता है कि बोलता है कि मम्मा मुझे अपने आप सेलेक्ट करके वीडियो देखनी है कि मुझे कौन सी वीडियो देखनी है। तो बस उसके पापा कैसे भी करके उसको एक रोटी खिला रहे, अगर एक रोटी खा ले तो उसके लिए ठीक रहता है, अगर नहीं खाता तो फिर वो पूरी रात ही चलाता रहता है। और मैं साथ में ही इनके पापा को भी उठा लिया, गरम गरम खाना उन्हीं को भी पकड़ा देती हूँ, क्योंकि खाना आजकल सर्दी का मौसम ऐसा वही है जो आप गरम गरम खाओगे। और बीच में ना मुझे कुछ कैच करवा रहे तो मैं फटाफट कैच करके हैंड वॉश करके फिर रोटी बनाने लग गई हूँ, क्योंकि इनकी फरमाइशें होती है बस कुछ करो कुछ करो। खाना बनाते बनाते आपको पता नहीं कितनी बार ही बीच में ना किसी काम के लिए जाना पड़ता है। और जिनके बच्चे छोटे हैं जो वो ये वाली प्रॉब्लम समझते हैं कि बच्चे उतना टाइम आपको काम करने में नहीं लगता जितना टाइम आपको बच्चे को मैनेज करने में, उसको चुप कराने में, उसको मतलब खिलाने में लगता है, है ना। बहुत टाइम ऐसे चला जाता है। चलो भगवान का शुक्रिया अदा करना चाहिए, क्योंकि हमें तो ये वाला बच्चे वाला जो है ना सुख ये भगवान ने बहुत लेट दिया। अभी तो बच्चा भी हमारा ना हमारे जितना ही होता अगर टाइम पे हुआ होता। चलो भगवान का शुक्र है लेट आए दुरुस्त आए, है ना, अच्छा हुआ, कोई बात नहीं है। Thank you so much God, उनका हमेशा ही मैं शुक्रिया करती हूँ, है ना। जो जो कुछ भी उन्होंने दिया, बस हम भी खाना खा रहे हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है ना, लाइक और शेयर कमेंट ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you so much to all of you.